हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपका भी नाइन मंथ चल रहा है, नाइन मंथ में आ गई हैं, तो आपको भी वेजाइना में प्रेशर पड़ रहे होंगे, पेट के निचले हिस्से में दर्द रह रहे होंगे, तो ये पेट में दर्द, मरोड़, कड़कपन के कितने दिन के बाद डिलीवरी हो जाती है या फिर हो जानी चाहिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको देने वाली हूँ, तो वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, जो है बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी जैसे भी वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। फ्रेंड्स देखिए, होता क्या है कि नाइन मंथ में जब आ जाती हैं, ऐसे तो पेट में कड़कपन, मरोड़ पूरे नाइन, पूरे एक से लेके नाइन मंथ रहता है, लेकिन उसका अलग-अलग स्टेज होता है। अगर आपको ये कड़कपन, मरोड़ पहले ट्राइमेस्टर में है तो अगर ज़्यादा है तब तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और ये कड़कपन, मरोड़, दर्द के साथ आपको हल्की सी भी स्पोर्टिंग ब्लीडिंग आ रही है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। यहीं पे अगर आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर में हो रहा है तो हो सकता है कि आप कुछ उल्टा सीधा खा ली होंगी या फिर गैस वाली सा चीज़ों का इस्तेमाल कर लिया होगा जिससे कि आपको गैस कॉन्स्टिपेशन हो रहा है। इससे भी आपके पेट में कड़क, पेट कड़क हो सकता है, मरोड़े हो सकती हैं, दर्द भी हो सकते हैं। तो ये सेकेंड ट्राइमेस्टर में होता है और यहाँ पे फ्रेंड्स ये आम बात होता है, इसमें घबराने की ज़रूरत आपको नहीं है। यहीं पे अगर आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर हो या फर्स्ट ट्राइमेस्टर हो, कोई भी महीना हो, अगर आपको प्रे जो है pregnancy me pet कड़क है, मरोड़ है, दर्द है, ऐंठन हो रही है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके साथ ही अगर आपको थोड़ी सी भी ऐसा महसूस हो रहा है कि नहीं मुझे ब्लीडिंग हो रही है, स्पोर्टिंग हो रही है या फिर वेजाइना पे प्रेशर पड़ रहे हैं तो वहाँ पे खुजली हो रही है या फिर किसी भी तरह का जो आपका डिस्चार्ज निकल रहा है उसमें बदबू बदबुएँ आ रही हैं, तो आपको तुरंत के तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि ये जो है खतरे की घंटी होती है, खतरे का इंडिकेट करता है। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपको नाइन मंथ में जो है पेट कड़क हो रहे हैं, मरोड़े उठ रही हैं, दर्द हो रहे हैं, तो ये आपको फॉल्स लेबर पेन की ओर इशारा करते हैं। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब नाइन मंथ में आ जाती हैं और जब आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो आपके वेजाइना पे काफ़ी प्रेशर पड़ने लगता है। इस इस वेजाइना पे इतना प्रेशर पड़ता है कि आप जो है बहुत परेशान हो जाएंगी। करवट लेते समय, उठते बैठते, चलते फिरते, हर एक काम करते आपके वेजाइना पे काफ़ी प्रेशर पड़ने लगता है, क्योंकि आपका शिशु इस समय हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है। जब और जब शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो वेजाइना पे प्रेशर पड़ना आम बात होता है।
इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको एक और चीज़ सिम्टम्स महसूस होंगे कि जब आप उठेंगी बैठेंगी तो आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द होगा, वेजाइना पे प्रेशर पड़ेगा। तो इसका यही मतलब होता है कि आपका जो डिलीवरी है अब कुछ ही समय बाकी है, एक एक हफ्ते बाकी है, इससे ज़्यादा आपको नहीं झेलना पड़ेगा, इससे ज़्यादा आपका समय नहीं जाएगा, क्योंकि इस समय आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन कर लिया है और जब शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो डिलीवरी जो है काफ़ी ज़्यादा दिन तक नहीं खींचती है, डिलीवरी का डेट ज़्यादा दिन तक नहीं खींचता है, क्योंकि जो शिशु है हेड डाउन पोजीशन अपना आपके पेल्विस एरिया में फिक्स कर लेता है तो बार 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 अपने सिर से आपके पेल्विस एरिया पे दबाव बनाने लगता है, प्रेशर डालने लगता है, जिससे कि आपका जो सर्विक्स है वो खुलना खुलना शुरू हो जाता है और आपको डिलीवरी हो जाती है। यहीं पे फ्रेंड्स, अगर आपके पानी की थैली फट जाती है या फिर ब्लीडिंग और स्पॉटिंग हो रही है और वहीं साथ आपके पेट में मरोड़े उठ रही हैं, कड़कपन हो रहा है, पेट पत्थर जैसा कड़क हो जा रहा है, तो ये आपको जो है लेबर पेन की ओर इशारा करता है।
इसके साथ।
अगर आपका ऐसा महसूस हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, स्पॉटिंग हो रही है या फिर पानी की थैली फट जाती है, उसके साथ पेट में दर्द जो है कमर से लेके आपके पेट तक जाता है, इसके अलावा ये दर्द आपके थाई में हो रहा है, पैरों में हो रहा है, तो फ्रेंड्स ये आपको लेबर पेन की ओर इशारा करता है और आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, तुरंत आपको जो है हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि अगर पानी की थैली फट जाती है, स्पॉटिंग ब्लीडिंग होने लगती है तो आपके डिलीवरी में ज़्यादा समय नहीं बचता है। 24 से 48 घंटे में आपकी डिलीवरी हो जानी चाहिए, नहीं तो आपके और आपके शिशु को इन्फेक्शन हो सकता है। तो अगर आपको 9 मंथ में ऐसा महसूस हो रहा है तो आपको डिलीवरी कभी भी हो सकती है, आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको स्पॉटिंग ब्लीडिंग कुछ नहीं हो रहा है, केवल पेट पत्थर जैसा कड़क हो जा रहा है, मरोड़े हो रही है, दर्द हो रहा है, तो ये आपको फॉल्स लेबर पेन की ओर भी इशारा करता है। इसमें आपको घबराना नहीं है, अगर आप अपना पोजीशन चेंज करेंगी तो ये ठीक हो जाएगा। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.